हलो दोस्तो राम राम तो आज मैं बना रही हूँ चीवडा का भूजा हमारी यहाँ पोखा को चीवडा कहा जाता है आप लोग इसे किन की नामों से जानते हैं मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा गैस के फ्लेम को हमें मध्यमाच में रखना है और दो चमच तेल डाल देना है जब तेल थोड़ा गरम हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे मुंगफली अब मुंगफली को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है अब मुंगफली अच्छे से फ्राई हो गया है अब इसे हम बाह बार भी निकाल लिया है और उसी बचे हुए तेल में हमें डाल देना है छोटी चम्मच राई के दाने और फिर दो सुखी लाल मिर्च और फिर धेर सारा कड़ी का पत्ता कड़ी के पत्ते से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और दो कटोरी हम डालेंगे चुड़ा और सभी लगातार चलाते हुए हमें बनाना है इसे लगातार हमें चलाना है नहीं तो ये नीचे से चिपक सकता है और फिर ये स्वाद में फिर अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि ये जल जाएगा जैसे जैसे ये फ्राई हो जाएगा वैसे वैसे इसका कलर जो है चेंज होता हल्दी पाउडर और फिर स्वात के नुसार नमक और सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा हम और फ्राई कर लेंगे हमारा चूड़ा जो है अल्मुस्ट फ्राई हो चुका है अब इसमें हम डाल देंगे भुना हुआ मुंखफली और इसे भी हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और हमारा चूड़ा का जो भूजा है बनके तैयार हो गया है तो अब गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम बाहर निकाल लेंगे तो इस तरीके से आप भी अपने घरों पे जटपड बनाईए और फिर इसका आनंद लिजे तो ये बहुत ही आ कैसा लगा मुझे comment box में जरूर बताईएगा और अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मेरे चैनल को like and subscribe करना ना भूलिएगा तो है ना बनाना इससे आसान तो जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगी हो तो आप इसे तुरंत बना सकते हैं बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और घर की ही चीजों से बनके ये तयार हो जाता है तो मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई रेसीपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा